आज हम ये सिखेंगे कि सिंगली लिंक लिस्ट से लास्ट नोट कैसे डिलीट किया जाता है हम इसका अल्गोरिदम भी देखेंगे और अल्गोरिदम को step by step function में convert करते हुए भी चलेंगे तो डिरेक्ट अल्गोरिदम और function लिखने से पहले थोड़ी सी इसकी process देख लेते हैं कि इसके लिए हमें क्या था steps लेने पड़ेंगे तो इसके लिए हमने एक example यहां पर लिया है एक link list लिया है जिसमें तीन notes है पस, second, third जैसा कि हमें पता है कि single link list में हर note के दो part होते हैं एक होता है information part जो data को contain करता है और एक होता है address part जिसे हम next हमने यहां पर नाम लिया है पॉइंटर के नाम लिया है next, it always holds the address of next node तो यहां पर 11 पहले note के information part में 11 है और पहले note के address part में that means next part में 2x है और 2x है address second node का इसी तरीके से second node के information part में 22 है और address part में 3x है 3x is the address of third node, third node यहां पर last node है तो इसलिए यह last node के information part में information है that is 99 और इसके next part में null है क्योंकि last node के next part में हमेशा null रहता है this is head, head always holds the address of first node, this means head always holds the link of first node, first node का address यहां पर 1x है, 1x is held by head तो अब इसके लिए cash steps लिए जाते हैं यह देखते हैं तो हमें यह आपर last node delete करना है, last node means this node, this node को delete करने के लिए सबसे पहला काम जो हमें करना होगा, वो यह करना होगा कि this is first node, first node को हमें एक pointer को देना होगा, say temp 1 सबसे हमने इसका नाम ले लिए, temp 1, और अब हमें temp 1 को temp 1 का next node तक तक देना होगा, जब तक temp 1 के next part में null आ जाए, तो यहां पर देखते हैं, temp 1, अभी temp 1 के next में क्या है, temp 1 यह है, temp 1 का next part में है 2x, and 2x is the address of second node, तो temp 1 के next part में null नहीं है, नहीं है तो क्या देखेंगे, temp 1 को अगला node देखेंगे, temp 1 को हमने next node दे दिया, और जो node पहले temp 1 के पास था, इसको हमने देखेंगे temp 2, फिर हमें यह करेंगे, फिर शेक करेंगे कि temp 1 pointer के next part में क्या null है, तो temp 1 यह है, temp 1 के पास यह नोड है, और इस node के next part में 3x है, 3x null नहीं है, तो नहीं है, अब अब इसी प्रोसेस को repeat करना है, फिर temp 1 को उसका next node दे देना है, temp 1 pointer को हम यह वाला next node दे देंगे, और जो पहले temp 1 के पास था, यह वाला node पहले temp 1 के पास था, इसे दे देंगे temp 2 को, तो हमारा इतना वर complete हो गया, अब फिर यहीं कंपारिसन होगा, फिर चेक करेंगे कि temp 1 के next part मे null हो नहीं है, this is temp 1, temp 1 के पास यह वाला node है और इसके next part में null है, तो अब यहाँ पर रुख जाना है, और अब इस last node को delete करना है, तो इस last node को delete करने के लिए, हम क्या करेंगे, कि जो temp 2 के पास है, temp 2 के पास यह वाला node है, means temp 1 से पहले वाला node है temp 2 के पास, तो temp 2 के इस part में, this means next part में हमें null डाल देना है तो इस part में हम null value डाल देंगे assign कर देंगे या पर insert कर देंगे इस नवर को गया जब temp1 के next में null आ जाएगा तो ये वाला link automatically हट जाएगा this link is deleted और आप temp1 के पास जो node है उसको free गर देंगे this means temp1 को जो memory अलोकेट हुई है, अब उसको हम de-allocate कर देगे तो इस तरीके से ये वाला note delete हो जाएगा तो अब हम इसका algorithm देख लेते हैं, तो algorithm को समझने के लिए फिर इस example को दोबारा discuss करते हैं और इस example से हम algorithm को समझेंगे, तो ये second note था, second note के पास address था, third note का, that is 3x, this means इसका link इसके पास था, कुछ ऐसा scenario है, अब इसके steps देखेंगे, algorithm देखते हैं algorithm का first step first step है, assign first note to pointer say temp1 assign कर दो, पहला node temp1 pointer को temp1 pointer को पहला node assign कर देगे ये first node है, इसे assign कर देगे हम temp1 को ये आ गया temp1 के पास अब next step, next step क्या है while temp1 next is not equals to null this means, जब तक temp1 का next, null ना हो जाए, this means जब तक temp1 के next part में null ना हो, तब तक is not equal to null then, repeat step 3 and 4 तो third and fourth step को repeat करते हो तो third step देखते हैं third step है, assign temp1 to temp2 temp1 assign कर दो temp2 को तो जब तक temp1 के next part में null नहीं हो, तब तक temp1 को, temp2 को assign कर देगे तो temp1 है, temp1 के next part में 2x है, this means null नहीं है, null नहीं है तो ये वाला नोड अगर temp2 को भी assign कर देगे, temp2 को assign कर दिया, अब फूर्थ step भी repeat करना है, फूर्थ step है, assign temp1 next to temp1, this means temp1 का next node, temp1 को assign कर दो, assign temp1 next to temp1, तो temp1 ये वाला नोड था temp1 के पास, अब temp1 का अगला node ये है, इससे assign कर देगे, temp1, तो temp1 के पास अब ये वाला नोड नहीं रहेगा, temp1 के पास next node आ जाएगा, फिर ये लिए करना है, while temp1 next is not equal to null, तो जबता temp1 का next मेलना हो जाए, तब तक ये गटना है, तो अब temp1 ये है, temp1 के next में है 3x, 3x is not equal to null, नहीं है नल तो क्या करो, तो 3rd और 4th step रिपी करो, assign temp1 to temp2, temp1 को, temp2 को assign कर दो, तो temp2 के पास, जो temp1 के पास है, वो आ जाएगा, assign हो जाएगा, and 4th step, assign temp1 next to temp1, और temp1 का next node, temp1 को assign कर दो, तो temp1 का next node, temp1 को assign कर देदे, temp1 के पास ये है, और temp1 का next node ये है, इससे assign कर देंगे, तो अब अब temp 2 के पास यह load है और temp 1 के पास यह वाला load है फिर यह होगा while temp 1 next नोटी कुस्टोल temp 1 के next में null है तो अब हमें 3rd और 4th step repeat नहीं करता है अब और ले step में आ जारा है 5th step में 5th step है assign null to temp 2 arrow next means null assign कर दो इसको temp 2 के next को temp 2 के next को null assign कर देजा है temp 2 के पास यह वाला node है इसके next को null assign कर दिया assign कर देंगे null तो यह link automatically हट जाएगा then next de-allocate memory of temp 1 temp 1 को जो भी allocate हुई है उसको de-allocate कर देंगे जब de-allocate करेंगे तो यह last वाला node delete हो जाएगा पूरी तरी तरी से and then and अब हम and हो जाएगे तो it was the algorithm यह algorithm था अब इसको function में convert कर लेते हैं using C language function में convert करने के लिए उसे समझेंगे और समझने के लिए फिर काम करते हैं पर इस figure को as usual पहले की तरह हम draw कर लेते हैं इस figure को हमने पहले की तरह draw कर लिया suppose यहाँ पर है 99 और यह last note है तो यहाँ पर होगा null assume कर लेते हैं कि इसका address है 3x assume कर लिया कि इसका address है 3x 3x store होगा यहाँ पर that's all यह होगा आब इस algorithm को step by step convert कर दे वे चलते हैं तो करते हैं convert convert करने के लिए हमें function का नाम लिखना होगा तो function का नाम decide कर ले रहे हैं function का नाम हमें decide कर लिया delete last अब delete last है तो जब यह function call होगा तो इस pointer के पास होगा head head पी value आ जाएगे this means head के पास पहले note का address आ जाएगा पहले note का address हमने assume किया है 1x तो यह 1x होगा head के पास right अब अब एक ही करके step converter के वे जबते हैं तो converter के लिए जितने भी pointers हमने यहां पर use किया है पहले इन pointers को डिलिया भी कर लेते हैं एक हमने पॉइंटर structure pointer यूज किया है temp 1 अल्गोरिदम में एक यूज एक लिए टैंप 1 और दूसरा हमने यूज किया है temp 2 तो temp 2 को भी हमने declare कर लिया अब आधे अस्टाप्स नाप है लिए लिए टैंप 1 और इसको एसाइंड कर दिया first node first node है head के पास head के पास first node है sign होगा temp 1 को first step is implemented second अगला step है while temp 1 next is not equals to null while जब तक temp 1 का next part not equals to null जब तक temp 1 का next part null के इकवल ना हो जाए तब तक while temp 1 next is not equals to null then repeat step 3 and 4 तो third and fourth step को हमें repeat करना है step 2 के लिए तो third step भी बाई के अंदर आ जाएगा third step क्या है third step is assign temp 1 to temp 2 temp 1 को temp 2 को assign कर दो तो temp 2 को assign कर दिया temp 1 next fourth step assign temp 1 next to temp 1 this means temp 1 का next temp 1 को assign कर दो temp 1 का next temp को assign कर देते है तो temp 1 को आसाइन कर दिया temp 1 का next ये तंब भी हो गया अब फिफ्ट स्ट ने आते हैं फिफ्ट स्ट वाइल के बाहर आएगा repetition के बाहर आएगा तो वाइल के बाहर फिफ्ट स्ट आसाइन नल टू temp 2 next नल असाइन कर दो temp 2 के next को तो temp 2 के next को assign कर दिया नल नल असाइन हो गया अगला स्टैट है de-allocate memory of temp 1 temp 1 को जो भी memory allocate होगी थी उसे de-allocate कर दो तो de-allocate कर दे दे de-allocate के लिए free function होता है free और किसको de-allocate करना है जो temp 1 को allocate था temp 1 इसे हम नहीं कर दिया free next next है end end है तो function को हम close कर दिए अब इस function को एक बार समझ लेते हैं step by step तो जब ये function call होगा calling base head के पास आजाएगा 1x का address this means first mode का address हाजाएगा 1x तो head के पास होगा 1x head के पास है number 1x अब line में flow is function के अंदर आएगा और function के statement execute होंगे function के अंदर head is assigned to 10 head के पास जोगी है तो temp 1 को assign हो जाएगा अब head के पास के है head के पास है 1x तो ये 1x वाला node assign हो जाएगा temp 1 को तो ये वाला then flow जोगी तो नेक्स स्टेब next step is while while say temp 1 next not equals to null condition check होगी temp 1 next access होगा अब temp 1 है ये और temp 1 की next part में है 2x तो यहां से access होगा 2x 2x is not equals to null this condition is true y के condition true तो flow up y के अंदर जाएगा और y के अंदर temp 1 assign हो जाएगा temp 2 तो this temp 1 will be assigned to temp 2 temp 1 के पास के है temp 1 के पास है 1x तो this 1x is assigned to temp 2 तो this 1x ये वाला node temp 2 के पास भी आ जाएगा तो तो के पास आ गया मैंने next step temp 1 equals 2 temp 1 next अब temp 1 के next यहां से temp 1 का next access होगा ये है temp 1 temp 1 के next में है 2x तो यहां से access होगा 2x and this 2x is assigned to temp 1 temp 1 को assign हो जाएगा 2x तो this 2x वाला node assign हो जाएगा temp 1 को तो temp 1 के पास अब ये वाला node नहीं रहेगा temp 1 के पास 2x वाला node आ जाएगा तो वाली के नदब दो statement है execute होगे then flow again thing goes to the beginning of while फिर वाली के condition check होगी temp 1 next temp 1 का next access होगा है यहां से temp 1 के पास ये वाला node है और इस node के next में है 3x तो अब यहां से access होगा 3x 3x is not equals to null still condition is true y condition true तो y एके अंदर जाएगा और y एके अंदर temp 1 is assigned to temp 2 temp 1 assigned हो जाएगा temp 2 को temp 1 के पास क्या है temp 1 के पास है 2x तो this 2x is assigned to temp 2 तो temp 2 के पास अब ये 2x वाला node आ जाएगा temp 2 के पास तो temp 2 के पास अब ये वाला node नहीं है नया node आएगा this one फिर अगले step में जाएगा यहां से temp 1 next assign हो जाएगा temp 1 को अब temp 1 की next में क्या है देखते हैं तो अब temp 1 की next में क्या है temp 1 ये है और temp 1 की next में है 3x तो अब यहां से access होगा 3x and this 3x is assigned to temp 1 temp 1 को assign हो गया 3x तो अब ये assign हो जाएगा temp 1 को तो temp 1 के पास अब ये वाला node नहीं है temp 1 के पास 3x वाला node आगया है ये वाला node आगया है वाई के अंदर दूनों स्टेट्मन एक्जिट होगे फिर flow beginning में आएगा फिर condition check होगी temp 1 next अब temp 1 की next में क्या है ये condition false है तो flow while से बाहर इस statement पर आएगा और यहां से null value assign हो जाएगी temp 2 के next को तो temp 2 के पास है ये वाला node और इसके next part है this one इसमें आजाएगा null इसमें आगया null then flow goes to the next step यहां से 3 temp 1 temp 1 के पास जो भी है वो free हो जाएगा temp 1 के पास क्या है temp 1 के पास ये वाला node है तो this node will be de-allocated from memory यह memory से de-allocated हो जाएगा तो it was function and algorithm that's all thank you